Hello students, how are you? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे से होंगे, हेल्दी होंगे, फिट होंगे और अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। तो आज एक बार फिर से आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल Techgeek में। आज हम जिस टॉपिक के बारे में बात करेंगे वो टॉपिक है आपका Applications of computer. ये रहेगा क्लास, फिर से क्लास टेन प्लस वन के लिए टॉपिक और this is our lecture number three for class ten plus one. Jin students ने, जिन लोगों ने uh, मेरे पहले uh, दो लेक्चर्स नहीं देखे हैं, लेक्चर वन और लेक्चर टू, जो कि block diagram of computer and characteristics of computer cover करते हैं, उनके लिए मैंने डिस्क्रिप्शन में दोनों लेक्चर्स का जो लिंक है वो डाल दिया है। तो आप लोग प्लीज़ उन दोनों लेक्चर्स को भी ज़रूर देखें, दोनों ही लेक्चर्स बहुत इन्फॉर्मेटिव है। ठीक है, तो चलिए आज के इस टॉपिक की तरफ चलते हैं जो है Applications of computer. तो एप्लीकेशन ऑफ कंप्यूटर्स में आज हम पढ़ेंगे कि computer क्या हमारे लिए क्या-क्या करता है, उसकी क्या applications हैं। Applications का मतलब है कि computer के क्या-क्या uses हैं हमारे लिए। तो आजकल you know आप लोग सभी जानते ही हैं कि हम कहीं भी जाएं आज, हम स्कूल में जाएं तो हमें कंप्यूटर्स देखने को मिलते हैं, हम लोग कहीं ऑफिस में जाएं वहाँ computer देखने को मिलते हैं, हम लोग कहीं बैंक में जाते हैं वहाँ computer देखने को मिलते हैं, हमारे घरों में कंप्यूटर्स you know हम लोग यूज़ करते हैं। तो मेरे बोलने का मतलब ये है कि computer का जो यूज़ है या computer की जो applications हैं आज की डेट में हमारे नॉर्मल रूटीन में, हमारी डेली लाइफ में इतनी ज़्यादा इनकलकेट कर चुकी है कि मुझे नहीं लगता कि आज अगर आप computer के बिना कोई भी फील्ड के बारे में सोचोगे तो आप बिना computer के उस फील्ड को इमेजिन कर पाओगे। हर जगह, हर फील्ड में, चाहे वो फील्ड कोई you know business की हो, चाहे एजुकेशनल इंस्टीट्यूट हो, चाहे ऑर्गेनाइजेशंस हैं, ऑफिसेज हैं, you know hospitals हैं, गवर्नमेंट ऑफिसेज हैं, बैंक्स हैं, आप कहीं भी चले जाओ, you have computer everywhere. तो हम वही डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन सी ऐसी फील्ड्स हैं या कहाँ-कहाँ पे आज computer यूज़ होता है। तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि computer जो है वो बहुत ही एक वाइटल रोल प्ले कर रहा है हमारी डेली लाइफ में, चाहे वो कोई भी फील्ड हो। ठीक है, they are you know computers are used almost everywhere.
तो जैसे कि आ, मैं ऑलरेडी आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ कि इस चैप्टर में हम लोग computer applications means computer uses के बारे में बात करेंगे। तो आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कि computer का यूज़ ऑलमोस्ट हर फील्ड में हो रहा है। देख रहे हैं आप, जैसे हमने पहले भी डिस्कस किया कि हर जगह आप देख रहे हो कि आज की डेट में computer जो है वो यूज़ किया जा रहा है। तो computer की applications कहाँ कहाँ पे हैं, इस डायग्राम के थ्रू हम समझने की कोशिश करते हैं। पहला आ गया home use, then we have medical, you know medical field में computer का बहुत यूज़ है, एंटरटेनमेंट फील्ड में computer का बहुत यूज़ है, इंडस्ट्रीज़ में मींस बिजनेस में computer का बहुत यूज़ है, एजुकेशन में computer का बहुत यूज़ है, गवर्नमेंट सेक्टर में computer का बहुत यूज़ है, बैंकिंग में बहुत यूज़ है, एंड इंजीनियरिंग में, साइंस एंड इंजीनियरिंग। तो आपने इस डायग्राम के थ्रू आपको इतनी बात तो समझ आई गई होगी कि इस डायग्राम में मैंने ऑलमोस्ट हर एक फील्ड को टच किया है जो हमारी डेली लाइफ में, जो हमारी डे टू डे लाइफ में हमें you know matter करती हैं ये फील्ड्स। और ऑलमोस्ट मुझे नहीं लगता कि कोई भी फील्ड आपको यहाँ पे दिख रही होगी अभी कि जिस जो कि आपकी लाइफ से रिलेटेड ना हो। हर एक फील्ड जो मैंने यहाँ पे कवर करने की कोशिश की है इस डायग्राम में, वो फील्ड्स वही हैं जो कि हमारी डेली लाइफ में, you know day to day life में हम लोगों के यूज़ में आती हैं। तो इन फील्ड्स में computer का क्या यूज़ है, ठीक है, वो हम डिस्कस करेंगे, राइट। तो सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं computer के होम यूज़ पे। सबसे basic use, computers are used at homes for several purposes. जैसे ऑनलाइन बिल पेमेंट करते हैं हम लोग, हमारे घर वाले, हमारे पेरेंट्स ऑनलाइन बिल पे करते हैं, you know water supply वालों का बिल, इलेक्ट्रिसिटी का बिल, फ़ोन का बिल, आपके इंटरनेट का बिल एक्सेट्रा। देन और क्या यूज़ करते हैं हम लोग घर पे, हम लोग मूवीज़ देखते हैं, वॉचिंग मूवीज़, ठीक है, like on different different you know O T T platforms, like you know आपका नेटफ्लिक्स है, या यूट्यूब यूज़ करके आप मूवीज़ देखते हैं या शोज़ देखते हैं घर पे, ठीक है, या अमेज़ॉन प्राइम है उस पर मूवीज़ देखते हैं आप लोग। फिर ह्यूम You know home में आप ट्यूटोरियल्स वगैरह देखते हो। जैसे मेरा ये ट्यूटोरियल आप देख रहे हैं घर बैठ के अपने सिस्टम पे या अपने लैपटॉप पे या अपने you know tablet पे। फिर सोशल मीडिया का यूज़ करते हैं हम लोग घरों में बैठ के, computer के थ्रू ही कर रहे हैं ना ये सारा कुछ। Social media like Facebook, you know Instagram और आपका you know Twitter and there are so many other. Then what else you use for playing games, internet accessing, internet पे you know तरह तरह की चीज़ों को एक्सेस करने के लिए आप यूज़ करते हैं, लाइक नोट्स वगैरह। अगर आपने पढ़ाई से रिलेटेड कोई चीज़ सर्च करनी है तो नोट्स, एजुकेशनल वीडियोस, ट्यूटोरियल्स। जैसे आप लोगों ने मेरा भी ये जो ट्यूटोरियल है अगर आपने सर्च किया है या आपने लिंक के थ्रू ओपन किया है तो आपने computer का यूज़ किया होगा। ओके, तो computer क्या करता है हमें, they help us to avail work from home facilities also. Yes, work from home. अभी जब पेंडेमिक था कोविड नाइन्टीन, तो उस ड्यूरिंग क्या हुआ था, एक डेढ़ साल के लिए बिल्कुल स्कूल्स बंद हो गए थे, you know offices बंद हो गए थे। तो आप में से हो सकता है कईयों के पेरेंट्स ने वर्क फ्रॉम होम किया हो, है ना। मोस्टली मैं तो कहता हूँ मोस्टली जो पेरेंट्स थे वो घर से काम कर रहे थे। हम लोग भी टीचर्स स्कूल नहीं जा पा रहे थे तो हम लोग घर से काम करते थे, आपको घर से पढ़ाते थे, राइट। यहाँ हमारे हिमाचल में हम लोगों ने आपको फैसिलिटी दी थी हर घर पाठशाला की, तो वो क्यों पॉसिबल हो पाया? Just because of the use of computer. ठीक है, तो घर पे आप कंप्यूटर्स का ये सब यूज़ कर सकते हैं। Then moving you know to the next point, that is the medical use. अब मेडिकल में कंप्यूटर्स का यूज़ कहाँ पे होता है? मेडिकल में क्या करते हैं, जो बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं वो क्या करते हैं, computer का यूज़ डेटाबेस बनाते हैं। किसका? अपने पेशेंट्स का, पेशेंट्स की you know history का, कि वो किस डिजीज़ से सफ़र कर रहे हैं, उनको क्या डायग्नोसिस दिया जा रहा है डॉक्टर्स के थ्रू, ये सब कुछ डेटाबेस बनाया जाता है किसमें? कंप्यूटर्स में। तो कंप्यूटर्स के थ्रू इनके डेटा डेटाबेसेस से इनका डेटा फिर रिट्रीव किया जाता है। फिर डॉक्टर इनको डायग्नोसिस करते हैं with the help of computers. You know x-ray machines देखी होंगी आपने, सीटी स्कैन होता है, एमआरआई, अल्ट्रासाउंड, इनके बारे में सुना होगा ना आपने। ये सारी मेडिकल से रिलेटेड चीज़ें हैं और ये सारी की सारी टेक्नोलॉजी जो है वो किसके थ्रू चलती है? कंप्यूटर्स के थ्रू। ओके, देन फिर से मैं एग्जांपल लूँगा कोविड नाइन्टीन का। जब पेंडेमिक था तो डॉक्टर्स ने क्या किया था, डॉक्टर्स ने घर बैठ के रिमोट लोकेशन से आपको क्या किया था, डायग्नोज किया था ऑनलाइन, जिसको बोलते हैं ऑनलाइन डायग्नोसिस सिस्टम, वो भी computer के थ्रू पॉसिबल हो पाया। फिर आजकल डॉक्टर रोबोटिक सर्जिकल डिवाइसेस का यूज़ करते हैं, रोबोट्स का यूज़ करते हैं सर्जरी करने के लिए, हेल्प लेते हैं उनकी। ओके, तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो जो मेडिकल फील्ड से रिलेटेड हैं उसमें भी हर जगह अब किसका यूज़ हो रहा है, computer का यूज़ हो रहा है। Moving on to the further points, we have the use of entertainment. अब देखिए एंटरटेनमेंट, ये आप सभी लोगों का फेवरेट यूज़ है computer का, राइट, एम आई राइट? या तो हम लोग एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए uh, कैसे computer का यूज़ करते हैं? We use computer for watching online movies, जैसे हम पहले भी डिस्कस कर चुके। गेम्स प्ले करते हैं आप computer पे, ऑनलाइन ऑफलाइन मोड पे। फिर क्या करते हैं, ऑनलाइन व्लॉगिंग करते हैं। आपने देखा होगा यूट्यूब पे आजकल व्लॉगर्स व्लॉग बनाते हैं। फिर आप म्यूज़िक सुनते हैं ऑनलाइन, तरह तरह के सॉफ्टवेयर्स यूज़ करके। तो computer की वजह से ये पॉसिबल है ना। Then what else you do, आप लोग कई बार अपने कंप्यूटर्स को you know TV के साथ कनेक्ट कर देते हैं, बड़ी स्क्रीन पे कोई मूवी देखनी है या अपना फेवरेट शो देखना है। Then we have lot of photo editors which are available with very good fabulous features, जिनको यूज़ करके आप क्या करते हैं, अपनी फ़ोटोग्राफ्स को एडिट करते हैं, बढ़िया बढ़िया फ़ोटोग्राफ्स बनाते हैं। फिर कहाँ उसको पोस्ट करते हैं, एफ बी पे, इंस्टाग्राम पे। तो ये सारा एंटरटेनमेंट पर्पस के लिए computer का यूज़ है। Okay, then we have industry use. Business में computer आज की डेट में इंडस्ट्री में या बिजनेस फील्ड में जो है वो बहुत यूज़ हो रहा है। Like managing inventory, inventory stock management के लिए शॉपकीपर्स और बिजनेस हाउसेज कंप्यूटर्स का यूज़ करते हैं। अपनी डिज़ाइनिंग पर्पज़ के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, इंटीरियर डिज़ाइनिंग के लिए। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग बिजनेस में बहुत हेल्पफुल है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, जिससे बिजनेस हाउसेज क्या करते हैं, अपनी पूरी you know दुनिया में अगर उनकी ब्रांचेज हैं लोकेट, तो वो क्या करते हैं, सारी ब्रांचेज के साथ इकट्ठे होकर अगर उनको कोई मीटिंग परफॉर्म करनी है तो वो वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू मीटिंग करते हैं, करते हैं ना, आपने देखा होगा ऑनलाइन कॉन्फ्रेंसिंग जिसको बोलते हैं, तो वो भी computer की वजह से ही पॉसिबल है। और क्या-क्या करते हैं हम बिजनेस यूज़ में, ऑनलाइन सेल्स, मार्केटिंग, है ना, कंपनीज ऑनलाइन मार्केटिंग करती हैं, सेल करती हैं। जैसे आजकल बहुत ज़्यादा ऑनलाइन प्लेटफॉर्म्स हैं जिनका यूज़ करके आप लोग क्या करते हैं, चीज़ों को खरीदते हैं घर बैठे। तो that is business use of computer. घर बैठे ऑनलाइन प्लेटफॉर्म कौन-कौन से हैं, जैसे अमेज़ॉन आपका, और कौन सा है, मिंत्रा है, फ्लिपकार्ट है, and there are so many others online you know platform जिस पे कि आप तरह तरह के प्रोडक्ट्स को uh, जो है वो खरीद सकते हैं। You can buy different different type of products. तो ये सारा computer की वजह से ही पॉसिबल हो पाया है। Then we have the use of education. अब देखिए एजुकेशन में तो computer का बहुत ही वास्ट यूज़ है। अब मैं अभी आप तक पहुँच पा रहा हूँ, कैसे पॉसिबल है? मैं चंबा में बैठा हूँ, चंबा से लेक्चर डिलीवर कर रहा हूँ। हो सकता है मेरा लेक्चर चंबा में ही नहीं देखा जा रहा हो, हिमाचल में अलग अलग डिस्ट्रिक्ट से अलग अलग स्टूडेंट्स देख रहे हो, या हो सकता है इंडिया में किसी और स्टेट के स्टूडेंट्स भी मेरे लेक्चर देख रहे हैं, सुन रहे हैं मुझे। तो कैसे पॉसिबल है? Computer के थ्रू, है ना? तो एजुकेशन का जो यूज़ है computer का वो बहुत वास्ट है। और मेरे मतलब अगर आप मुझसे पूछें तो मेरा जो computer के applications में uses में जो सबसे फेवरेट यूज़ है वो एजुकेशन के, कि आप घर बैठे आजकल ऑनलाइन क्लासेस लगा सकते हैं, ऑनलाइन एग्जाम्स दे सकते हैं, ई बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं, बुक्स पढ़ सकते हैं, ऑनलाइन you know tutorial ले सकते हैं, ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हैं। आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे कंप्यूटर्स के थ्रू जितना मर्जी चाहे उतना पढ़ो, जितनी मर्जी इंफॉर्मेशन चाहे गैदर करो, इंटरनेट का यूज़ करो, है ना। तो this is all just because of computers. तो computer ने एजुकेशन फील्ड में बहुत ही वास्ट काम किया है, very good. Then we have government use. अब जैसे मैंने पहले भी बताया था स्टार्टिंग के लेक्चर में कि आप गवर्नमेंट सेक्टर में भी आप किसी भी ऑफिस में चले जाओ आज की डेट में गवर्नमेंट के, आपको कंप्यूटर्स पे ही काम दिखेगा, हर बंदा computer पे काम कर रहा है। तो इसने क्या किया है कि इस चीज़ ने ना, कंप्यूटर्स ने पेपरलेस एनवायरनमेंट क्रिएट कर दिया है। पहले आप गवर्नमेंट ऑफिसेज में जाते होंगे अगर, तो आप देखे होंगे, देखते होंगे कि पाइल्स ऑफ फाइल्स जो है वो लगी रहती थी, ढेरों के ढेर फाइल्स के, जो भी you know वहाँ पे काम करने वाले होते हैं उनके टेबल्स पे ढेरों ढेर फाइल्स के लगे होते थे। आजकल टेबल्स वगैरह बिल्कुल साफ होते हैं, सिर्फ एक computer या लैपटॉप होता है और उसी में हज़ारों लाखों फाइल्स का काम चल रहा है, है ना। तो ये ये बहुत ही अच्छा एक computer का यूज़ है गवर्नमेंट सेक्टर में। और फिर गवर्नमेंट जो है वो डिफेंस पर्पज़ के लिए भी computer का यूज़ करती है, जैसे मिसाइल वगैरह की डेवलपमेंट करने के लिए, सैटेलाइट्स को लॉन्च करने के लिए, रॉकेट्स को लॉन्च करने के लिए टोटली computer का यूज़ होता है। ह्यूमन इंटरफेस बहुत, सॉरी, ह्यूमन जो इंटरफेरेंस है वो बहुत कम हो चुकी है। सारा सारी चीज़ों को जो है वो computer ओवरटेक कर रहा है, because उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स है ना, उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, उसकी प्रॉपर्टीज़ हैं जिनकी वजह से ये सब हो रहा है। तो अब कैरेक्टरिस्टिक्स और जो प्रॉपर्टीज़ हैं computer की वो क्या हैं, वो मैंने अपने पिछले लेक्चर में बताया हुआ है, characteristics of computers. तो आप वो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से आप देख सकते हैं कि computer की क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जिसकी वजह से वो इतना फेमस हो चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट इसका यूज़ जो है वो बैंकिंग सेक्टर में है। बैंकिंग बैंकिंग में आपने देखा होगा आजकल कि कस्टमर्स की बैंक्स जो है वो कस्टमर्स की डिटेल को आजकल ऑनलाइन रखते हैं, कंप्यूटराइज्ड फॉर्म में रखते हैं। उनके द्वारा की हुई सारी ट्रांजैक्शंस का रिकॉर्ड computer में रखा जाता है। जैसे एटीएम से कितने पैसे निकाले उन्होंने, एटीएम से कितनी ट्रांजैक्शंस की, कितने पैसे सबमिट करवाए, है ना, कितने जमा करवाए, कितने निकाल लिए, सारा का सारा कंप्यूटराइज्ड फॉर्मेट में ये काम चल रहा है आजकल बैंक में। इसी वजह से बैंक्स में जो है वो मैनुअल वर्क जो है वो कम हो गया है और उसका बेनिफिट क्या हुआ है कि जो मैनुअल वर्किंग एरर्स थे वो बहुत कम हो गए हैं computer की वजह से। तो बैंक में तो एरर का पता है कोई चांस नहीं है, कोई प्लेस ही नहीं है एरर का बैंकिंग में, क्योंकि पैसों का सारा लेन देन है उसमें। तो computer की एक्यूरेसी की वजह से एरर रेट जो है वो बहुत कम हो चुके हैं। तो banks are also very happy. और बैंकिंग का क्या काम करते हैं हम लोग, जल्दी बताओ, कमेंट में बताया करो अगर आपको कुछ आता है तो, ठीक है, इसके बारे में। अब बैंकिंग का जैसे हम ऑनलाइन पेमेंट्स करते हैं ना, Google Pay, M Pay, mobile Pay, PhonePe, you know Bhim app, ये सारी की सारी बैंकिंग से रिलेटेड ऐप्स हैं ना। तो ये कैसे यूज़ कर पाते हो आप? आपको अब मनी कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, ढेरों के ढेर नोट कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ आप एक मोबाइल या एक अपने इलेक्ट्रॉनिक गैजेट में एक ऐप इंस्टॉल करते हो और लाखों की ट्रांजैक्शंस आप कर सकते हैं उसके थ्रू। तो वो बैंकिंग ट्रांजैक्शंस है। तो कैसे पॉसिबल है? Computer की वजह से। Then lastly we will discuss about engineering, science and engineering. तो इंजीनियरिंग में uh, भी computer का बड़ा डायनामिक रोल है, ठीक है। इंजीनियर्स जो क्या करते हैं, वो एक सॉफ्टवेयर आता है, मैं आपको बता दूं यहाँ पे, उस सॉफ्टवेयर का नाम होता है कैड, computer एडेड डिजाइन बोलते हैं उसको, कैड सॉफ्टवेयर। उसका यूज करके इंजीनियर्स बड़ी बड़ी बिल्डिंग्स के डिजाइन बनाते हैं, बड़े बड़े ब्रिजेस के डिजाइन बनाते हैं, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स के डिजाइन बनाते हैं, ठीक है, और बिल्कुल एरर फ्री, एक्यूरेट। और सुपर कंप्यूटर्स हैं हमारे, उनका यूज हम लोग रिसर्च एंड डेवलपमेंट में करते हैं, ठीक है। अब सुपर computer क्या होता है, इस ये टाइप ऑफ computer है। तो टाइप्स ऑफ computer में भी मैं आने वाले टाइम में लेक्चर जो है वो बनाने वाला हूँ, तो आप मेरे चैनल के साथ बने रहिए। We will complete this topic in coming lectures कि टाइप्स ऑफ कंप्यूटर्स। तो अभी के लिए आप इतना समझ लीजिए कि सुपर computer एक सबसे टॉप लेवल का computer है जिसका यूज जो है वो रिसर्च एंड डेवलपमेंट के लिए किया जाता है। सैटेलाइट इमेजेस क्रिएट कर सकते हैं हम कंप्यूटर्स के थ्रू, ठीक है। Then we can use you know computer for analysing the data for scientists.
कोई डिस्कवरी, कोई इन्वेंशन करने के लिए साइंटिस्ट यूज़ करते हैं इसको, वेदर फॉरकास्टिंग के लिए यूज़ करते हैं, अर्थक्वेक का डेटा कलेक्ट करने के लिए कंप्यूटर्स का यूज़ किया जाता है, सो दैट आगे आने वाले टाइम में कुछ ऐसी मिस हैपनिंग्स के अगर चांसेस हों तो उसको रिड्यूस किया जा सके। तो computer का यूज़ जो है वो साइंस एंड इंजीनियरिंग में भी बहुत हाई लेवल का है, राइट। तो आप लोगों ने इस पूरे लेक्चर में एक चीज़ तो मेरे हिसाब से एनालाइज की होगी कि computer का आज की डेट में यूज़ हर एक फील्ड में है, जैसे मैंने पहले बताया आपको। बिना computer के आज हम अपनी डेली लाइफ को इमेजिन ही नहीं कर सकते, बिल्कुल भी। So these are some you know uses and applications of computers. इसके अलावा भी बहुत और आप लोग जो हैं वो सोच सकते हैं कि और कौन कौन सी फील्ड्स हैं जो इस लेक्चर में बच गई हैं, आप कवर कर सकते हैं। तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ कि और कौन कौन सी फील्ड्स हैं जिसमें हम computer का यूज़ करते हैं, ठीक है। So thank you so much for being with me on this lecture and listening to me patiently. अगर आपको मेरे बनाए हुए लेक्चर्स पसंद आ रहे हैं, अगर आपको मेरे बनाए हुए लेक्चर्स से इंफॉर्मेशन मिल रही है, अच्छी एजुकेशन मिल रही है, तो आपसे यही रिक्वेस्ट है कि आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ, लाइक करें मेरे लेक्चर्स को, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, so that other people, other students can also be benefited, right. So thank you so much मेरे साथ बने रहने के लिए।